नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त कपिल धाकड़ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल कृषि जानकार। तो जैसा आप सभी को पता है कि हम यहाँ पे आपको खेतीबाड़ी से जुड़ी हुई जितनी भी जानकारियाँ होती हैं वो आपको देते हैं। तो आज हम देखेंगे जो रबी सीज़न की सबसे जो मुख्य फसलों में गिनी जाने वाली एक फसल है मसूर की फसल, उसमें जो रोगों की जो समस्या है, कौन-कौन से रोग आ जाते हैं और अभी जो समय है वो मसूर में फूल और फलियों का समय है। बहुत सारी जगह फूल आ रहे हैं और बहुत सारी जगह फल आने शुरू हो गए हैं, मतलब फलियां बननी शुरू हो गई हैं। तो अभी इस समय पे इल्लियों और फंगस की समस्या बहुत ज़्यादा देखी गई है। हर जगह बहुत ज़्यादा फंगस है और मौसम में इस वर्ष बहुत ज़्यादा नमी है, इस वजह से हर जगह फंगस की समस्या देखी गई है। तो इल्ली के लिए और फंगस के लिए हमें स्प्रे करना है। अगर हम समय रहते हैं स्प्रे नहीं करते हैं तो हमें उत्पादन में भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इससे पहले भी हमने बहुत सारे वीडियोस डाले हैं और आगे भी इसी प्रकार से डालते रहेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और अपने साथी किसान भाइयों तक इस चैनल को शेयर करिए। तो देखते हैं, मैंने कल ही अपनी मसूर की फसल में स्प्रे किया है। तो मैंने क्या कौन-कौन सी चीज़ें स्प्रे करी है, क्या-क्या चीज़ों का उपयोग किया है, कितनी मात्रा में किया है, वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, अगर हम समय रहते अपनी फसल में कीट प्रबंधन नहीं करते हैं, हम ध्यान नहीं देते हैं, तो अपना उत्पादन बहुत हद तक घट सकता है और हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो मैंने दो चीज़ें उपयोग करी हैं किसान भाइयों। मैंने इंसेक्ट के लिए इंसेक्टिसाइड और फंगस के लिए फंगिसाइड उपयोग किए हैं। साथ में मैंने एक वाटर सॉल्यूबल फर्टिलाइज़र भी उपयोग किया है। तो मैंने जो इंसेक्टिसाइड है उसमें प्रोफेनोफॉस चालीस परसेंट प्लस साइपरमेथ्रिन चार परसेंट के साथ में मैंने थाईमेथोक्सोम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी के फॉर्म में जो आता है वो, और कैप्टॉन प्लस हेक्साकोनाजोल मैंने उपयोग किया है। ये कैप्टॉन प्लस हेक्साकोनाजोल जो है ये एक प्रकार का फंगिसाइड है। इसके ही साथ में मैंने एक वाटर सॉल्यूबल फर्टिलाइज़र जो आता है, जो पानी में पूर्ण तरीके से घुलनशील होता है, एन पी के जीरो जीरो पचास के नाम से हम जानते हैं, बहुत सारी कंपनियां बना रही है, पर हमारे जो क्षेत्र में जो सबसे जो फेमस जो चीज़ है वो है इफ्को कंपनी का जीरो जीरो पचास। तो हमने इसका उपयोग भी किया है। तो आगे चलते हुए हम देखेंगे कि हमने कौन से प्रोडक्ट उपयोग किए हैं जो ये जिनमें ये टेक्निकल उपलब्ध थे। तो सबसे पहले हमने सिजेंटा कंपनी का पॉलीट्रिन करके एक प्रोडक्ट आता है वो हमने उपयोग किया है, जिसमें प्रोफेनोफॉस प्लस साइफामेथिन था। और उसके ही साथ में हमने सिजेंटा कंपनी का एकतारा उपयोग किया है, वो हमने 50 ग्राम बीघे का उपयोग किया है। एकतारा में थाइमेथोक्सोम है और पॉलीट्रीन जो है वो हमने 200 ग्राम बीघे का उपयोग किया है। उसके ही साथ में हमने टाटा कंपनी का ताकत करके एक प्रोडक्ट आता है, इसमें कैप्टोन 70 परसेंट प्लस हेक्साकोनाजोल पाँच परसेंट था, जो जो डाउन भूरी मस्सी है या पाउडर मिल्ड्यू जिसको कहते हैं उसके लिए उपयोग किया है हमने। और इसके ही साथ में हमने वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर जिस जीरो जीरो पचास की जिसकी हम बात कर रहे थे वो हमने 400 ग्राम के आसपास वो उपयोग किया है। तो बहुत सारे किसानों के मन में एक डाउट रहता है, एक संदेह रहता है कि जो वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र है हम वो फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड के साथ में उपयोग करेंगे तो कहीं हमारा घोल फट तो नहीं जाएगा। तो उसके लिए भी मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। अगर किसान भाई अलग-अलग तरीके के फंगिसाइड उपयोग करते हैं तो सबसे पहले आपको इंसेक्टिसाइड प्लस फंगिसाइड को मिलाकर आपका जो घोल आप तैयार कर रहे हैं स्प्रे करने के लिए टैंक, उसको तैयार कर लें। उसमें से 100 एम एल या 200 एम एल के आसपास आप पानी भर लें उस टैंक में से मिलाने के बाद, और उसी पानी के अंदर आप चुटकी भर के जो आप वाटर सॉल्यूबल फर्टिलाइज़र है वो डाल दें और उसको अच्छे से मिला दें और दो मिनट तक इंतज़ार करें। अगर वो आपका टैंक नहीं फटता है तो आप उसको स्प्रे कर सकते हैं।